Today we will basically discuss about the uh, speed of rotation of a synchronous generator and its uh, relationship with the frequency. Uh, the frequency of the uh, synchronous generator is very important. It's basically this is the electrical frequency uh, that we use in in our daily electrical AC networks. तो ये frequency क्या होगा, जैसे let suppose अगर हम अपने पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो ये हमारे यहाँ जो frequency है वो 50 हर्ट्ज़ है। 50 hertz as you know, we all know कि 50 hertz means 50 cycles per second. तो इसका जो है what is the relation with this with the rotation की जो स्पीड होती है, जनरेशन synchronous generator जिस स्पीड पे चल रहा होता है या रोटेट कर रहा होता है उसके दरमियान क्या रिलेशनशिप है। अगर आप यहाँ पर देखें तो मैंने एक बेसिकली uh, अगर आप इसकी ग्राफिक्स में देखें तो मैंने ये फार्मूला भी लोड किया हुआ है, N S is equal to one twenty F over P. तो एफ जो है वो that is the line line और वोल्टेज frequency इन हर्ट्स है। पी जो है that is number of poles और दी एन एस जो है वो basically that is the synchronous speed in in revolution per minutes. तो ये बेसिकली फार्मूला है और ये रिलेट करता है स्पीड ऑफ synchronous generator को with the electrical frequency we are getting at the output of the synchronous generator. तो मैंने यहाँ पर एक बेसिकली डायग्राम बनाई है, इसके अंदर जो इनर सर्कल है that represents the field, या जो यानी मैं बात करूँगा ये ये फील्ड है आपकी जिसको हम रोटर भी कह रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि मैंने आपको जैसे पहले स्पेसिफिकली क्लियर किया था कि इन synchronous generator आपकी फील्ड जो है वो on the rotating part available होती है, वेयर एज जो आपका स्टेटर है उसमें आपका आर्मेचर है, जो आर्मेचर वाइंडिंग्स प्लेस्ड हैं। तो ये फिर आप आउटपुट पर ले जाते हैं, आउट ले जाते हैं। इसमें बेसिकली तौर पे मैंने यहाँ पे तीन फेज़ दिखाए हुए हैं जो बेसिकली आपको नज़र आएंगे। और अब यहाँ पे बेसिकली इस तरीके से है कि आप जब इसको रोटेट करेंगे, ये जो आपका जो रोटर है इसको हम बेसिकली डीसी दे देते हैं एज एन इनपुट, और इसके नतीजे में हमारे पास एक इलेक्ट्रोमैग्नेट प्रोड्यूस हो जाता है with north and south pole. तो ये दो पोल्स आ जाते हैं यहाँ पे, जो यहाँ पे मैंने सिंपलेस्ट केस लिया है टू ऑफ टू पोल्स का। You can consider it for other pair as well. तो ये आपका पेयर ऑफ पोल्स जो हैं आपके पास, let suppose ये दो पोल्स हो गए आपके पास, एन और S, north pole and south pole. तो इनिशियली ऑब्वियसली ये सब चीज़ें जो हैं basically they are at in the rest और कोई ऐसी कोई चीज़ चल नहीं रही है। तो यहाँ पे मैं इसी तरीके से इसके साथ रिलेशनशिप जो है वो बनाने की कोशिश करता हूँ कि frequency किस तरीके से रिलेट कर जाती है। So let suppose if I take the output voltage we will be getting on on one of the phase, तो वो हमारे पास AC वोल्टेज आ रही होगी and we can draw it in this manner.
That's it. तो ये टाइम है और ये वोल्टेज है, ये हमारे किसी एक फेज़ के ऊपर आ रही है। ऑब्वियसली जैसे थ्री फेज synchronous generator, तो ये हमारे पास जो है इस पे एक फेज़ पे आ रही है। और if we say what is the cycle, तो ये हमारे पास जो है ये एक साइकिल है जिसके अंदर कन्वर्ट हो रही है, this is one cycle, ठीक है। और we will be needing these fifty cycles per seconds to make a fifty hertz frequency at the output, ठीक है। तो अब ये साइकिल्स जो हैं, ये जो ऑब्वियसली जब हम generator को स्टार्ट करेंगे तो जो हमारा प्राइम मूवर है, प्राइम मूवर है, it will make the this rotor rotate. तो इसकी जो रोटर की स्पीड है वो that is directly related to this जो आउटपुट पे हमें frequency मिल रही है, ठीक है। तो ये है, होता है कि जब आप इसको फील्ड को एनर्जाइज करते हैं तो आपके पास एक परमानेंट डीसी मैग्नेट बन, एक परमानेंट मैग्नेट बन जाता है। और जैसे ही आपका प्राइम मूवर इसको रोटेट करेगा, that is basically जो प्राइम मूवर इसके साथ रिलेटेड है, let suppose I से जी ये हमारा प्राइम मूवर है and it rotates it in this direction, जैसे let suppose this clockwise, तो अगर वो इसको रोटेट करना शुरू करेगा तो जो इसकी जो फील्ड बन रही होगी इस परमानेंट मैग्नेट की, जैसे आपको पता ही है कि let suppose अगर मैं इस परमानेंट मैग्नेट बनाता हूँ तो this is the north pole and this is the south pole. अब हमारे पास जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स होती हैं, they basically originate from the north pole and end on the south pole. और इंटरनली ये जो आपके पास जो मैग्नेट होता है उसमें ये साउथ से नॉर्थ की तरफ चल रही होती हैं। तो इस तरीके से हमारे पास जो है मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स होती हैं। Similar magnetic lines of force जो हैं हमारे पास इस मैग्नेट के अंदर भी होंगी, जो इधर आपको नज़र आ रहा है इसके अंदर बना हुआ है। इस सिमिलरली ये इसके अंदर भी बनी हुई होंगी ये लाइंस ऑफ फोर्स, ठीक है। तो जब आप इसको रोटर को चलाना शुरू करेंगे विद the prime mover, तो होगा ये कि ये जो आपका रोटेट करेगा तो जो ये लाइंस ऑफ फोर्स हैं they will cut these conductors placed within the armature, ठीक है। और जो हमारे पास सबसे फंडामेंटल लॉ है जिसकी मैंने अक्सर बात भी करता हूँ, वो है हमारे पास Faraday's Faraday's law of electromagnetic induction, ठीक है। तो अब ये हमारा प्राइमली जो है ना ये लॉ है जो सबसे बेसिक लॉ जो यूज़ होता है। अब और वहाँ पे यही होता है कि जी rate of change of flux linking a conductor would basically result in induction of voltage in that conductor. तो नतीजतन हमारे पास जब ये रोटेट करना शुरू करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड जो है ये चेंज होना शुरू कर देंगी और मैग्नेटिक लाइन जो कट कर रही हैं किसी कंडक्टर को, उनकी जो क्वांटिटी है या जो उनका जो भी जो हैं वो चेंज होंगे जैसे जैसे ये कंडक्टर जो है, जैसे जैसे ये मैग्नेट रोटेट करेगा। सो लेट सपोज अगर आप इनिशियली इस इस पोजीशन पे थे और इलेक्ट्रिकली अगर मैं देखूँ तो लेट सपोज मैं यहाँ पर था, तो when this conductor हम इसको रोटेट करता हूँ लेट सपोज 90 डिग्री का, तो मेरे पास अब यहाँ पर अगर शुरू में था तो यहाँ पे बेसिकली शुरू में कोई भी कटिंग नहीं थी तो ये ज़ीरो थी। So we were at the zero electrical voltage. जब मेरा ये जो मैग्नेट है इसको मैंने रोटेट किया, तो लेट सपोज ये मैग्नेट रोटेट करके नाइन्टी डिग्री की रोटेशन से इधर आ गया। तो अब ये जो कंडक्टर है यहाँ पे जो इसमें कंडक्टर है इस पर मैक्सिमम वोल्टेज हो रही होगी, तो let suppose we will reach here. Electrical अगर मैं देखूँ तो ये जो मेरे यहाँ पे मैंने 90 डिग्री रोटेशन की है इन, इन स्पेस, इलेक्ट्रिकली मेरे पास जो सिग्नल यानी जो वेव फॉर्म है वो भी 90 डिग्री रोटेट करके और मेरे पास मैक्सिमम वोल्टेज आ रही होगी। सिमिलरली अगर इसको मैं वापस रोटेट करके फर्दर 90 डिग्री रोटेट करता हूँ और वो जो है it again comes into this direction, इस डायरेक्शन में आ जाता है और फिर यहाँ पे मेरे पास साउथ पोल इधर होगा और नॉर्थ पोल यहाँ होगा। तो दिस इज़ 180 डिग्री। पहली जो क्या थी, पहले ज़ीरो डिग्री थी, theta is equal to zero degree पे हमने देखा तो हमारे पास यहाँ पे जो था ये ज़ीरो पे था, ठीक है। फिर हमने थीटा जो है इज़ इक्वल टू 90 डिग्री पे देखा तो हमारे पास ये मैक्सिमम हो गया था। फिर हमने theta is equal to 180 degree पे देखा तो ये हमारे पास जो है लेट सपोज अगेन ज़ीरो हो गया। अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो इस इस वक्त जब 90 डिग्री किया था तो यहाँ पे नॉर्थ था, यहाँ पे साउथ था, लेकिन जब मैं इसको दोबारा रोटेट करता हूँ, फर्दर 90 डिग्री रोटेट करता हूँ और that is basically equal to theta is equal to 270 degree पे ले जाता हूँ, 90 डिग्री फर्दर रोटेशन करता हूँ, तो मेरे पास जो है अब यहाँ पे साउथ पोल होगा और यहाँ नॉर्थ पोल होगा। सो ऑब्वियसली यहाँ पे जो मेरे पास पॉजिटिव में मैक्सिमम आया था मेरे पास अब नेगेटिव में मैक्सिमम आएगा। एंड एट लास्ट जब मैं उसकी ओरिजिनल लोकेशन पे ले जाता हूँ that is theta is equal to 360, जो बेसिकली जीरो डिग्री के इक्वल ही हुई है, जो हमने जिस तरह से स्टार्ट किया था जीरो डिग्री। तो इधर ये उसके ऊपर अगर मैं थ्री सिक्सटी डिग्री पे लाऊंगा तो ये जीरो डिग्री पे चला जाएगा, तो ये अगेन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि जो आपके पास वन रोटेशन हो रही होगी रोटर की, वन रोटेशन हो रही होगी, वो आपको एक साइकिल दे रही होगी। ये मैं बात कर रहा हूँ टू पोल्स के लिए, ठीक है। अगर मेरे पास नंबर पोल्स ज़्यादा होंगे तो फिर ऑब्वियसली वन रोटेशन जो रोटर की है वो ऑब्वियसली साइकिल ज़्यादा प्रोड्यूस कर रही होगी, ठीक है। लेकिन right now I am talking about only one वन पेयर यानी जिसके अंदर दो पोल्स हैं उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो जब एक पूरा जो है ये साइकिल रोटेट करता है तो आपके पास जो इलेक्ट्रिकल एक पूरा साइकिल है वो भी कंप्लीट हो जाता है। तो फॉर ईच रोटेशन, यानी अगर मेरे पास एक रोटेशन हो रही है, वन रोटेशन हो रही है, ठीक है, one rotation is resulting in one cycle. इसका मतलब अगर I need 50 cycles per second तो मेरी रोटेशन जो है वो क्या होना चाहिए, वो 50 रोटेशंस पर सेकंड होनी चाहिए। सो, इसका मतलब अगर मुझे ये 50 साइकिल्स चाहिए 50 हर्ट्स करने के लिए या साइकिल्स चाहिए, तो मुझे इधर क्या चाहिए, मुझे 50 रोटेशंस चाहिए अपने इस पोल की per second. So this basically 50 revolutions per second. And obviously directly अगर मैं इसे कन्वर्ट करूं तो 50 multiplied by 60 would give me the revolutions per minute, that is equal to three, uh, 3000 per minute, per minute. तो 3000 revolutions चाहिए होंगी मुझे per minute to produce a 50 hertz cycle per cycles. That is a 50 hertz जो है frequency produce करने के लिए मुझे thirty, thirty thousand revolutions per minute चाहिए होंगे। तो दिस इज हाउ सिंपल। और यही जो है हमारा जो फार्मूला जो लोड हुआ है, अगर आप देखें N S is equal to one twenty F over P. तो अगर, अगर आप इस, इसके हिसाब से देखें और मैं इसमें अगर वैल्यूज़ रिप्लेस करूं एफ की, N S is equal to one twenty multiplied by fifty, और चूँकि पोल्स मेरे पास दो हैं, so I would have three thousand R P M आ जाएंगे मेरे पास, that is three thousand revolutions per minute. This will be called the synchronous speed, this will be called the synchronous speed कहलाएगी, इसको मैं कहूँगा सिंक्रोनस स्पीड। और फ्रीक्वेंसी जो होगी हमारी वो 50 हर्ट्ज होगी, ठीक है। अब इलेक्ट्रिकल सिस्टम में जो AC इलेक्ट्रिकल सिस्टम है, AC इलेक्ट्रिकल सिस्टम जो है उसके अंदर एक बहुत जो स्ट्रेटेजिक रिक्वायरमेंट है, frequency can never change, यानी आपको frequency हमेशा कांस्टेंट रखनी पड़ती है, no matter what the load conditions are, आपको frequency कांस्टेंट रखनी पड़ती है। तो ये हमें बता रहा है, और frequency हाँ हमने देखा है कि इसका डायरेक्ट रिलेशनशिप जो है वो है speed of the prime mover, that is basically the speed of the rotor. तो इसका मतलब ये है कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी जो है frequency कांस्टेंट रहे तो हमारी स्पीड जो है वो फिक्स रहेगी सिंक्रोनस स्पीड के ऊपर, और it can not be basically changed during the operation. तो that's is that is the basically the total explanation relating the rotation speed with the electrical frequency. Thank you.